Hello everyone, welcome to Beyond Teachings. I am Suman Shankar, your physics teacher. तो बच्चों, हम लोगों ने reflection पार्ट क्या किया, कंप्लीट कर लिया, ठीक है। और reflection के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें जानी। हम लोगों ने कॉन्वेक्स Mirror पढ़ा, कनकेव Mirror पढ़ा, ठीक है ना। तो आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज के सेशन में, वो क्या, आज हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर, ठीक है। प्रीवियस ईयर में जो reflection पार्ट्स है, मतलब आपका लाइट चैप्टर में reflection और refraction दोनों पढ़ना है आपको, ठीक है। तो सबसे पहले मैं कहाँ पे आ रहा हूँ, मैं पार्ट वाइज छोटा कर रहा हूँ उसको। reflection पार्ट जो हमने कंप्लीट किया है अभी तक, उसके रिगार्डिंग जो भी प्रीवियस ईयर में न्यूमेरिकल और शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे देखिए मैंने न्यूमेरिकल कुछ लिखा है, यहाँ पे कुछ न्यूमेरिकल्स है। ये सब जितने भी न्यूमेरिकल्स अभी मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये सारे क्या है, ये 3 और 5 मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है ना। तो इस चैप्टर से जो न्यूमेरिकल जनरली आता है वो आता है आइदर 3 मार्क्स का आएगा या फिर 5 मार्क्स का आएगा, ठीक है। और इसके न्यूमेरिकल क्या है, नॉर्मली क्या होता है, वो फार्मूला बेस्ड होता है, है ना। फार्मूला अगर आपको पता है, दो फार्मूला है मैं जानता हूँ, क्या क्या, एक Mirror formula, दूसरा मैग्निफिकेशन का फार्मूला। तो दो फार्मूला मैं अच्छे से जानता हूँ और उसको किस तरह से उस फार्मूला को पुट करना है कहाँ पे, और वैल्यूज़ कैसे बैठाने हैं उसमें, ठीक है। साइन कन्वेंशन किस तरह से लेना है, तो इस तरह से हम लोग इसका न्यूमेरिकल बनाते हैं। तो reflection में जो भी है पार्ट में, reflection पार्ट में जो न्यूमेरिकल आता है वो जनरली किससे आता है, सबसे पहले तो Mirror formula जो होता है, ठीक है ना, और मैग्निफिकेशन और साइन कन्वेंशन। तो ये तीन चीज़ें जो है आपको हमेशा याद रखनी है, ठीक है। साइन कन्वेंशन आपको पता होना चाहिए, साइन कैसे लेना है याद है, लेफ्ट तरफ जो भी होता है क्या लेते हैं नेगेटिव, राइट साइड जो भी होता है मिरर के क्या लेते हैं पॉजिटिव, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड डायरेक्शन में जो है क्या लेते हैं उसके पॉजिटिव, ठीक है ना, हाइट, और जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में उसको हम लोग क्या लेते हैं नेगेटिव हाइट, ठीक है। चलिए तो डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो बोल रहा है, ये जो क्वेश्चन है ये 2020 में, मतलब पिछले साल के बोर्ड में 10th में आया हुआ है, ठीक है। और ये कितना मार्क्स का है, तो 3 मार्क्स का क्वेश्चन है ये, है ना। तो क्या बोल रहा है यहाँ पे कि एक ऑब्जेक्ट है, an object is kept at distance of 30 centimetre in front of a concave mirror, ठीक है। क्या बोल रहा है, an object is kept at distance of 30 centimetre in front of a concave mirror, मतलब कि ये क्या दिया हुआ है, 30 सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट को कंकेव मिरर से 30 सेंटीमीटर दूर रखा गया है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है कि जो मिरर है, mirror of focal length 20 centimetre, उस जो मिरर का जो फोकल लेंथ है, वो जो कंकेव मिरर है उसका फोकल लेंथ कितना है, 20 सेंटीमीटर है, ठीक है। फिर बोल रहा है use mirror formula to determine the position and magnification of the image, मतलब पोजीशन ऑफ the image मुझे फाइंड करना है, मतलब इमेज डिस्टेंस फाइंड करना है, मतलब we find करना है, ठीक है ना। और क्या फाइंड करना है, मैग्निफिकेशन मुझे फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था कि जो सबसे फर्स्ट चीज़ आपको देखना है वो क्या देखना है कि जो डेटा यहाँ पे दिया हुआ है उसके डेटा कलेक्शन हमें करना है। तो सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट is place दिया हुआ है, यानी कि यू दिया हुआ है, ठीक है। और मिरर कौन सा है, कंकेव मिरर है। तो यहाँ पे साइड में अगर आप ऐसे भी अगर चाहे तो फिगर बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन किसी किसी क्वेश्चन में क्या होता है, इंडिकेट किया हुआ होता है कि फिगर आपको बनाना है, तो वहाँ पे तो आपको बनाना ही है, लेकिन यहाँ पे भी क्या है, अगर आप फिगर बना लेंगे तो अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। तो फिगर आपने बना लिया है कनकेव Mirror का यहाँ पे, ठीक है। और क्या बोल रहा है वहाँ पे उसके बाद कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो कितना है, 30 सेंटीमीटर है। मतलब मान लेते हैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है इस तरह से, कितना है, 30 सेंटीमीटर इसका object distance. Okay, focal length कितना है कनकेव Mirror का, 20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ है। मतलब यहाँ पे कहीं होगा सपोज, है ना, तो इसको मान लेते हैं एफ, और ये डिस्टेंस कितना है, कितना है, 20 सेंटीमीटर है, तो इसको मान लेते हैं हम लोग 20 लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये डिस्टेंस दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ, ठीक है। मुझे फाइंड क्या करना है, मुझे फाइंड करना है पोजीशन ऑफ the object, यानी कि क्या क्या दिया हुआ है। सबसे पहले यू कितना दिया हुआ है, 30, यानी कि -30 में लूंगा, -30 लूंगा अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन, क्योंकि ये लेफ्ट साइड है, ठीक है। फोकल लेंथ कितना दिया हुआ है, फोकल लेंथ दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर, ओके। ये भी मैं क्या लूंगा, माइनस ही लूंगा, क्योंकि ये भी क्या है, लेफ्ट साइड है, है ना। और फाइंड मुझे क्या करना है, we find करना है, और साथ ही साथ एम भी फाइंड करना है। समझ में आ रही है बात? तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, we find करूंगा। We find करने के बाद मैग्नीफिकेशन का जो फॉर्मूला है उस पर लगा के मैं क्या फाइंड कर लूंगा, क्या फाइंड कर लूंगा, मैग्नीफिकेशन फाइंड कर लूंगा। समझ में आ रही है बात? ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले फॉर्मूला लिख देता हूँ। क्या है formula, 1 by v plus 1 by u is equal to 1 by f। Okay, यही फॉर्मूला है, है ना। पुट करते हैं यहाँ पे इसको। तो v कितना है नहीं पता मुझे, v find करना है, 1 बाई v plus u कितना है, तो u कितना है -30, u है -30, ओके, ठीक है, is equal to 1 by f, यानी f कितना है 1 बाई -20, ठीक है। तो इस तरह से क्या कर सकते हैं, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं सिंपल तरीके से। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, 1 बाई we, ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और ये माइनस बन के जब उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा फिर से प्लस। तो मैं डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ -1 बाई 20 प्लस कितना 1 बाई 30। समझ में आ रही है ना बात, कैसे यहाँ पे प्लस 1 बाई 30 इस तरफ आ गया, ठीक है, क्योंकि ये क्या था प्लस और माइनस मिलके क्या हो गया माइनस, और जब माइनस इक्वल टू के उधर जाए तो क्या हो जाता है वो प्लस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से इतना आ गया, इसको मैं सॉल्व करता हूँ। 20 और 30 के एलसीएम अगर मैं निकालूंगा तो कितना आएगा, निकाल लेता हूँ यहाँ पे 20 एंड 30 के एलसीएम निकालूंगा तो 10 से कर देता हूँ 2 3, यानी कि 60, कितना आ गया 60 आ गया, ठीक है ना, 60 आ गया ना इसके एलसीएम। अब यहाँ से मैं इसको करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा -3, और ये कितना हो जाएगा +2, तो ये हो गया -1 बाई 60।
ठीक है, -1/60, तो v कितना हो गया -60 सेंटीमीटर, ठीक है ना, क्योंकि 1/v का वैल्यू आया 1 - 1/60, तो v कितना हो गया -60 सेंटीमीटर। और यहाँ से जब मुझे v मिल गया तो पहला आंसर तो मैंने निकाल लिया, पोजीशन ऑफ the image कितना है 60 सेंटीमीटर है, माइनस मतलब इस तरफ बनेगा, ठीक है। और फिर मुझे क्या निकालना है, मैग्निफिकेशन। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता था, एक होता था h dash by h और एक होता था -v by you. तो यहाँ पे तो मुझे h height of the object या हाइट ऑफ the image तो पता नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, डायरेक्टली फॉर्मूला पुट करूँगा -v by you, ठीक है। उसके बाद फिर मैं पुट कर देता हूँ, माइनस का साइन मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, फिर v का वैल्यू लिखता हूँ कितना है -60 डिवाइडेड बाई u का वैल्यू लिखता हूँ कितना है -30, ओके। तो यहाँ से कितना आ गया, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, प्लस हो गया, और ये 30 से 60 कट गया, कितना हो गया 3 2 60, तो मैग्निफिकेशन कितना आ गया -2, ठीक है। समझ में आ रही है बात। तो यहाँ से मैंने क्या किया, इस तरह से मैंने निकाला। तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है आप ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इसको सॉल्व किया, सारा कुछ फॉर्मूला में पुट किया। सबसे पहले क्या किया मैंने, सबसे पहले काम मेरा हमेशा ये होता है डाटा कलेक्शन करना कि मेरे पास क्या क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है और मुझे क्या फाइंड करना है। फिर दूसरा स्टेप क्या होता है मेरा, फार्मूला पुट करना, कौन सा फार्मूला लगेगा, मैंने फार्मूला पुट कर दिया यहाँ पे, ठीक है। सारा वैल्यू पुट करने के बाद v का वैल्यू मैंने कितना निकाला, तो -60 सेंटीमीटर निकाला, और मैग्निफिकेशन का फार्मूला पुट करके मैंने मैग्निफिकेशन निकाला -2। समझ में आई बात, ठीक है। तो ये था 2020 का ये क्वेश्चन था 3 मार्क्स का, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन जो है हम लोग डिस्कस करते हैं, आइए दूसरा एक और क्वेश्चन है 2020 में ही आया हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि complete the following ray diagram. यहाँ पे रे डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है। आपको क्या करना है, इस रे डायग्राम को कंप्लीट करना है, ठीक है ना। तो आइए इसको करते हैं सॉल्व, है ना। तो रे डायग्राम में क्या बोल रहा है सबसे पहले कि क्या क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। फोकस दिया हुआ है ना F, और ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है 15 सेंटीमीटर में, ठीक है। ऑब्जेक्ट रखा हुआ है 15 सेंटीमीटर में, फोकस है इधर, है ना। और फोकल लेंथ कितना दिया हुआ है 30 सेंटीमीटर, और मिरर कौन सा है भाई, तो कनकेव मिरर है, ठीक है। तो अगर मैं याद करूँ, समराइज करूँ, इसके पहले हम लोग जो प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने पढ़ा था, तो क्या होता था वहाँ पे कि अगर ऑब्जेक्ट क्या होता था पोल और फोकस के बीच में अगर रखा हुआ होता था तो उस केस में क्या होता था, सिक्स्थ केस याद करिए कनकेव मिरर का, छठा नंबर वाला केस क्या होता था, वर्चुअल इमेज फॉर्म होता था बिहाइंड the mirror, यही चीज था ना। तो यहाँ पे भी वही सेम चीज होगा, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सपोज ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा है, ठीक है ना, लाइट रे आया है यहाँ से सबसे पहले, तो क्या होगा, लाइट रे इस तरह से पास करा देते हैं हम लोग, इस तरह से लाइट रे अगर आएगा तो ऐसे जाएगा इधर, पोल से, ठीक है ना। ये लाइट रे एक पोल पे आया और पोल पे क्या होता है, जब पोल से टकराता है तो क्या होता है, सेम एंगल पे वो निकल जाता है, ठीक है ना। और दूसरा लाइट रे अगर मैं पास करूँ कहाँ से, सपोज सेंटर ऑफ कर्वेचर से अगर मुझे पास करना है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ होगा, ये फोकस है तो यहाँ पे कहीं होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा ना, सी, ठीक है। तो मैं इस लाइन को थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, आप लोग भी अगर आता है तो थोड़ा सा लाइन को बढ़ा के यहाँ पे आपने लिख दे दिया सी उसको, ठीक है। और फिर सी से एक लाइट रे मैं बनाऊंगा इस तरह से, ऐसे Mirror में पड़ेगा जो। और क्या होता था, जब सेंटर ऑफ कर्वेचर से लाइट रे पास होता था तो क्या होता था, अपना पाथ को डिट्रेस करता था। तो ये लाइट रे क्या होगा, ऐसे जाएगा, यहाँ से टकरा के फिर से अपना ही रास्ता पे चले जाएगा। समझ में आ रही है बात। तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर मैं इमेज बनाना भी चाहूँ तो ये क्या हो जाएगा, बहुत दूर, तो इमेज बनेगा नहीं क्योंकि ये पैरेलल नहीं है, ये क्या हो रहा है, फैल रहा है एक दूसरे से। तो मैं क्या करूँगा, मैं इस दोनों लाइन को पीछे बढ़ाऊंगा बैकवर्ड डायरेक्शन में, है ना। बैकवर्ड डायरेक्शन बढ़ा देते हैं, इसको मैंने ऐसे बढ़ाया, इसको ही मैंने क्या किया, ऐसे बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाया, जहाँ पे मिल गया वहाँ पे इसका बन गया इमेज, ठीक है। समझ में आ रही है बात। तो क्या हुआ, यहाँ पे बन गया उसका इमेज। और इमेज कैसा है भाई, तो इमेज है वर्चुअल क्योंकि वो बिहाइंड the mirror बन रहा है, ठीक है ना। और कैसा है, इरेक्ट इमेज है। और साइज कैसा है इमेज का, ऑब्जेक्ट से इनलार्ज्ड, ठीक है। तो सबसे पहला जो इसमें बोल रहा है क्या कि complete the following ray diagram, मैंने कंप्लीट कर दिया इसको, पहला पार्ट बना दिया। दूसरा पार्ट बोल रहा है find the nature, position and size of the image. तो नेचर क्या है इसका, नेचर क्या है इसका, वर्चुअल है ना, ठीक है, वर्चुअल है, रियल इमेज नहीं है ये। नेचर कैसा है इसका, वर्चुअल है, और वर्चुअल है तो कैसा होगा, इरेक्ट होगा, ठीक है ना। तो नेचर में मैं क्या लिखूंगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। नेचर में लिखूंगा वर्चुअल एंड इरेक्ट, है ना। और पोजीशन कहाँ है, कहाँ पे बन रहा है वो इमेज, कहाँ बन रहा है, तो Mirror के पीछे बन रहा है। तो पोजीशन में मैं क्या लिखूंगा, बिहाइंड the mirror. समझ में आ रही है बात, ठीक है। और साइज ऑफ the image कैसा है भाई, तो size of the image object से क्या है, बड़ा है, तो साइज में मैं क्या लिखूंगा, इनलार्ज्ड। समझ में आई बात, ठीक है। तो मैं साइज में लिखूंगा, आंसर में साइज में लिखूंगा इनलार्ज्ड, ठीक है। और पोजीशन में मैं क्या लिखूंगा, बिहाइंड the mirror, ठीक है, बिहाइंड the mirror, है ना। और नेचर में मैं कैसा लिखूंगा, वर्चुअल, वर्चुअल एंड इरेक्ट। समझ में आई बात, ठीक है। तो पहला पार्ट और सेकंड पार्ट हो गया। थर्ड पार्ट क्या बोल रहा है, बोल रहा है use a mirror formula to determine the magnification in this case. अब बोल रहा है कि यहाँ पे Mirror formula मुझे लगाना है यहाँ पे, और Mirror formula को लगा के मुझे क्या करना है, मैग्निफिकेशन फाइंड करना है, ठीक है। तो चलिए फाइंड करते हैं। तो क्या क्या है मेरे पास, सबसे पहले ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मुझे पता है कितना है, -15 सेंटीमीटर है ना भाई। ऑब्जेक्ट यहाँ पे है लेफ्ट साइड में, तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना हो गया, -15 सेंटीमीटर, ठीक है। फोकल लेंथ भी मेरे पास है, देखिए फोकल लेंथ कितना है, 30 सेंटीमीटर, तो मैं लिख दूंगा फोकल लेंथ कितना है, -30 सेंटीमीटर, है ना, ठीक है। अब इस दोनों से मैं क्या निकाल सकता हूँ, मैं इस दोनों से इमेज डिस्टेंस निकाल सकता हूँ। तो फॉर्मूला पुट कर देते हैं, 1 by v plus 1 by u is equal to 1 by f, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, v तो मुझे पता नहीं है, नहीं पता है ना v मुझे, ठीक है। फिर प्लस u का वैल्यू मैं पुट कर देता हूँ, u का वैल्यू कितना दिया हुआ है यहाँ पे, तो -15 दिया हुआ है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ -15, ठीक है, is equal to, और f का वैल्यू कितना दिया हुआ है भाई, -30 दिया हुआ है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ -30, ठीक है ना। समझ में आ रही है बात, है ना। अब उसके बाद फिर मैं सॉल्व करता हूँ इसको, तो देखिए ये क्या आएगा, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, फिर से माइनस, है ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इरेज करके लिख देता हूँ माइनस, यहाँ पे हो गया माइनस, और जब ये माइनस क्या हुआ उस तरफ गया तो माइनस क्या हो गया प्लस, तो यहाँ से मुझे क्या मिल गया 1 by v is equal to -1 by 30, ठीक है, -1 बाई 30, एंड उधर जाके ये क्या हो गया प्लस 1 बाई 15, ठीक है ना, ये माइनस नहीं है। तो ये हो गया 1 बाई we इतना आ गया है ना। अब मैं क्या करूंगा, इसके एलसीएम निकालूंगा, तो यहाँ से आ गया 1 by v is equal to कितना आएगा, 15 और 30 का एलसीएम कितना आएगा निकाल लेते हैं, ऐसे तो आएगा 30, तो 15 1 ज़ा 50, 15 2 ज़ा 30, तो एलसीएम आ गया इसका कितना आ गया एलसीएम 30 आ गया, ठीक है। समझ में आ रही है बात। अब यहाँ से ये क्या आ गया, ये आ गया -1, ये आ गया +2, यहाँ से आ गया 1 बाई 30, कितना आ गया 1 बाई 30 आ गया। तो v का वैल्यू कितना आ गया भाई, v का वैल्यू आ गया 30, ठीक है। तो v जो बनेगा, इमेज जो बनेगा कहाँ बनेगा, यहाँ से 30 सेंटीमीटर का डिस्टेंस में बनेगा इमेज। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो इमेज का डिस्टेंस आ गया 30, लेकिन फाइंड मुझे क्या करना है, मुझे फाइंड करना है मैग्निफिकेशन। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला फिर से वही पुट करूंगा, m is equal to minus v by u, ठीक है। माइनस साइन को एज it is रहने दो, और v कितना आया भाई, v आया मेरा +30 है ना, तो +30 डिवाइडेड बाई, और u कितना था मेरा भाई, -15 था, ठीक है। तो -15 कर दिया मैंने इसको, ये माइनस से ये माइनस कैंसिल हो गया, और ये कितना आ गया 2, यानी कि मैग्निफिकेशन मुझे कितना मिला, मैग्निफिकेशन मुझे मिल गया 2 और v मुझे मिल गया 30, तो हो गया ना सॉल्व, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन क्या था 2020 का, 2020 के क्वेश्चन है ये वाला, प्रीवियस ईयर का बोर्ड में आया हुआ, ठीक है ना। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये है हमारा अगला क्वेश्चन, ठीक है। इसको हम लोग चलिए सॉल्व करते हैं। ये कब का है भाई, तो ये क्वेश्चन जो है ये भी 2020 का ही क्वेश्चन है, 3 मार्क्स का, है ना। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि draw ray diagram in each of the following cases to show what's happened after reflection to the incident ray when, बोल रहा है कि आपको क्या करना है कि रे डायग्राम फॉर्म करना है। लाइट रे अगर इंसिडेंट कर रहा है तो इंसिडेंट करने के बाद क्या होगा, ठीक है। अब कौन सा Mirror है, यहाँ पे 3 केसेस दिए हुए हैं, कौन कौन सा Mirror के बारे में बात कर रहा है। तो पहला है it is parallel to the principal axis and falling on the convex mirror. बोल रहा है कि फर्स्ट केस क्या बोल रहा है वो कि Mirror कौन सा है भाई, तो Mirror है कॉन्वेक्स Mirror, ठीक है। मैंने बना दिया कॉन्वेक्स Mirror, Mirror है कॉन्वेक्स Mirror, और लाइट रे कैसे आ रहा है भाई, parallel to the principal axis, है ना, parallel to the principal axis ऐसे आ रहा है लाइट रे, ठीक है। अब ये हम लोगों ने पढ़ा है, फिर से आ जाते हैं हम लोग Mirror का कंडीशन जो पढ़ा है reflection वाला, है ना। तो कॉन्वेक्स में क्या होता था कि जब लाइट रे क्या होता था, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आता था, तो आफ्टर reflection वो क्या होता था, फोकस से पास करता था, याद होगा ना आप लोगों को। तो वही सेम चीज़ यहाँ पे है कि लाइट रे अगर पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है और Mirror कौन सा है, कॉन्वेक्स, तो लाइट रे ऐसे जाएगा और यहाँ से टकरा के इधर निकल जाएगा और ये यहाँ से टकरा के ऐसे निकल जाएगा, तो इमेज तो बनेगा नहीं। तो क्या करेंगे, वर्चुअली इसको जब मैं पीछे बढ़ाऊंगा इस लाइन को ऐसे और इस लाइन को बढ़ाऊंगा ऐसे, तो कहाँ मिलेगा वो, फोकस पे मिलेगा, ठीक है। तो रे डायग्राम मैंने यहाँ बना दिया, ये इसका रे डायग्राम है, और यहाँ पे आपको लिख देना है क्या आंसर में कि when light ray is parallel to principal axis then after reflection through convex mirror it will pass through focus. समझ में आई बात, ठीक है। सेकंड वाला कंडीशन बोल रहा है कि it is falling on a concave mirror while passing through its principal focus. अब सेकंड वाला कंडीशन क्या बोल रहा है कि Mirror कौन सा है, Mirror है कंकेव, है ना, कंकेव Mirror में चलो बना देता हूँ, कंकेव Mirror है, ठीक है, कंकेव Mirror है। और क्या बोल रहा है कि it is falling on a concave mirror while passing through principal focus, और लाइट रे जो आ रहा है वो क्या कर रहा है, फोकस से पास हो रहा है, मतलब लाइट रे कुछ ऐसे आ रहा है, इस तरह से आ रहा है और फोकस से पास कर रहा है। तो आफ्टर reflection ये कहाँ निकलना चाहिए, yes, parallel to principal axis. याद होगा आप लोगों को reflection थ्रू स्फेरिकल सरफेस में हम लोगों ने पढ़ा है ना। तो जैसे ही यहाँ पे आएगा तो ये क्या होगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस निकल जाएगा इस तरह से। समझ में आ रही बात। तो सेकंड का आंसर क्या होगा कि when light is falling in a concave mirror while passing through principal focus then after reflection it will go parallel to principal axis. ठीक है, क्या हो जा रहा है, reflection होने के बाद ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल निकल जा रहा है। ठीक है, सेकंड वाला भी हो गया था हम लोगों को सॉल्व। थर्ड क्या बोल रहा है, it is coming oblique to the principal axis and falling on the pole of a convex mirror. अब क्या बोल रहा है ये थर्ड कंडीशन में, Mirror कौन सा है भाई, तो Mirror है कॉन्वेक्स Mirror, और जो लाइट रे आ रहा है ये प्रिंसिपल एक्सिस है, और लाइट रे जो आ रहा है वो ऑब्लिकली पड़ रहा है, उसमें टेढ़ा पड़ रहा है, और कहाँ जाके पड़ रहा है तो पोल पे पड़ रहा है। तो इस तरह से लाइट रे आ रहा है ऐसे, और यहाँ पे आके पोल पे पड़ा, ये क्या है, Mirror का पोल है, और जब पोल पे लाइट रे पड़ता है तो क्या होता है, वो एंगल ऑफ वो लॉज ऑफ reflection को फॉलो करता है और क्या करता है, वापस चले जाता है इस तरह से। तो मतलब यहाँ पे टकराएगा और वापस ऐसे निकल जाएगा और लॉज ऑफ reflection फॉलो करेगा, मतलब ये एंगल जो है इसके बराबर होगा।
समझ में आ रही है बात? तो ये हो गया थर्ड का आंसर। तो इसमें मैं क्या लिखूंगा कि when light coming oblique to the principal axis and falling on the pole of a what mirror, convex mirror, then after reflection it will obey the laws of reflection. समझ में आया बात? क्या करेगा, पोल से टकराएगा, सेम एंगल पे वो क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन था एक। ठीक है, ये सब सारे क्वेश्चन जो है 2020 के अलग अलग सेट्स के क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं, ठीक है ना। क्योंकि क्या होता है, CBSE ऑल इंडिया में होता है, अलग अलग जगह पर अलग अलग सेट्स आते हैं उसका। तो ये सारे क्वेश्चन क्या है, अलग अलग सेट्स के हैं। ठीक है, ठीक है, तो ये हुई बात थर्ड क्वेश्चन की। फोर्थ नंबर वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। ठीक है, ये जो फोर्थ नंबर वाला क्वेश्चन है ये क्या है, 2019 में आया हुआ है, 3 मार्क्स। ठीक है, दिख रहा होगा इसमें यहाँ पे आपको। तो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है सबसे पहले इसको जान लेते हैं। बोल रहा है ये, तो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है इसको जानते हैं पहले। तो ये क्या बोल रहा है कि student holding a mirror in his hand directed the reflected surface of the mirror toward the sun. ठीक है, क्या बोल रहा है कि एक बच्चा है वो क्या कर रहा है, अपने हाथ में उसने एक मिरर लिया हुआ है। ठीक है, ये नहीं दिखा हुआ है कौन सा मिरर है, कॉन्वेक्स है कनकेव है। और वो मिरर को क्या कर रहा है, किस साइड घुमाया हुआ है, सन के तरफ घुमाया हुआ है। मतलब जो मिरर का जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उसको वो क्या किया हुआ है, सन के तरफ क्या किया हुआ है, मुड़ा हुआ है, टर्न किया हुआ है। ठीक है, फिर बोल रहा है then directed the reflecting light on to a sheet of paper held close to the mirror. अब वो क्या कर रहा है कि सन से जो लाइट आ रहा है मिरर में जो पड़ रहा है और रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो वो जो लाइट जो रिफ्लेक्ट हो रहा है उसको वो कहाँ पर रिफ्लेक्ट करवा रहा है, पेपर में रिफ्लेक्ट करवा रहा है। याद होगा ना, हम लोग करते हैं ना बचपन में, जो लाइट होता है, अगर मेरे पास मिरर है तो हम क्या करते हैं, सन लाइट की तरफ करते हैं और फिर दूसरे के मुंह में उसको हम लोग चमकाने की कोशिश करते हैं। ये हम लोग बचपन में बदमाशी करते थे क्लास में। तो यही चीज़ ये बोल रहा है, यही सेम चीज़ वो कर रहा है कि मिरर में क्या कर रहा है वो, कि मिरर को वो सन की तरफ मोड़ा हुआ है और जो लाइट के जो रिफ्लेक्शन हो रहा है उसको क्या कर रहा है वो, उसको एक पेपर में ये कर रहा है, ठीक है, रिफ्लेक्ट करवा रहा है। तो क्या बोल रहा है कि पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि what should he do to burn the paper. ठीक है, what should he do to burn the paper सबसे पहला। दूसरा बोल रहा है क्या कि which type of mirror does he have, मतलब इसके पास किस टाइप का मिरर है, ठीक है। और दूसरा क्या बोल रहा है कि will he be able to determine the approximate value of focal length of this mirror from this activity. और बोल रहा है कि ये जो एक्टिविटी वो कर रहा है क्या उससे वो उस मिरर का फोकल लेंथ निकाल सकता है, ठीक है ना, यही चीज़ वो पूछ रहा है। तो इससे हम लोग चलिए करते हैं। सबसे पहले कि बोल रहा है कि अगर उसे पेपर को बर्न करना है, जलाना है पेपर को, तो हम लोग क्या करते थे, याद होगा कि जब हम लोग लेंस का यूज़ करके हम लोग पेपर को जलाए होंगे, तो पेपर को जलाते हैं तो हम लोग क्या करते थे, उसका जो लेंस से जो रिफ्लेक्शन का लाइट आ रहा है उसको पॉइंट साइज का बनाते थे, याद होगा, और फिर उसको हम लोग बर्न करते थे, ठीक है। तो वहाँ पे भी यही काम करेगा कि अगर उसको पेपर को बर्न करना है तो लाइट रे जो आ रहा है उसको क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ज करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, लाइट रे को कन्वर्ज करना पड़ेगा, तभी ना। सन से तो बहुत सारा लाइट आ रहा है, तो उसको एक पॉइंट पे अगर वो कन्वर्ज कर देगा तो उससे क्या होगा कि हीट प्रोड्यूस होगा। याद है ना सोलर कुकर जो हम लोगों ने पढ़ा था कनकेव Mirror के एप्लीकेशंस। तो यहाँ पे उसको लाइट को क्या करना है, कन्वर्ज करना है। तो कन्वर्ज करने के लिए सबसे पहले तो वो कनकेव Mirror का यूज़ करेगा, ठीक है। और एक पॉइंट पे कन्वर्ज करना है, और लाइट कहाँ से आ रहा है भाई, तो सन से आ रहा है, मतलब इन्फिनिटी से आ रहा है। तो इन्फिनिटी से एक पॉइंट में लाइट आके कन्वर्ज कहाँ पे होता है, फोकस पे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे उसको क्या करना पड़ेगा कि उसको लेना पड़ेगा एक कनकेव Mirror इस तरह से, और लाइट रे जो सन से आ रहा है, सनलाइट इस तरह से, ये लाइट रे कहाँ से आ रहा है, इन्फिनिटी से आ रहा है, ठीक है ना। कहाँ से आ रहा है, इन्फिनिटी से आ रहा है, सनलाइट है। तो जो सनलाइट जो आ रहा है इसको जब इस तरह से वो करेगा, रिफ्लेक्ट होगा, तो ये फोकस में क्या होगा, कॉन्सेंट्रेट करेगा, एक पॉइंट पे फोकस पे जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि इस छोटे से पॉइंट पे वो क्या होगा, लाइट रिफ्लेक्ट होकर मिलेगा, और जिसके कारण क्या होगा कि पेपर क्या हो जाएगा, बर्न होगा, बर्न होगा ना। सनलाइट एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट होगा तो हीट बढ़ेगा, और जब हीट बढ़ेगा तो क्या होगा, पेपर बर्न करेगा। तो मतलब इसका आंसर क्या हुआ कि what should you do to burn the paper, उसको क्या करना पड़ेगा पेपर जलाने के लिए कि he have to concentrate the reflected light to a point focus, ठीक है। मतलब सारा लाइट को उसको फोकस पे कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा, जिससे पेपर क्या हो जाएगा, बर्न हो जाएगा। और which type of mirror does he have, तो किस टाइप का Mirror वो यूज करेगा, कनकेव Mirror यूज करेगा, ठीक है ना, क्योंकि उसको लाइट को कन्वर्ज करना है। समझ में आ रही है बात। और वो क्या बोल रहे हैं कि क्या वो इस Mirror का अप्रोक्सीमेट फोकल लेंथ का वैल्यू निकाल सकता है, क्या वो इस Mirror का अप्रोक्सीमेट फोकल लेंथ का वैल्यू निकाल सकता है, बताइए इसका क्या होगा आंसर। हाँ निकाल सकता है। कैसे निकाल सकता है, अगर उसको क्या पता हो, उसको फोकस पॉइंट पता हो कि किस पॉइंट पे सनलाइट कर रहा है वो, जब सन का लाइट रिफ्लेक्ट होके किस पॉइंट पे आ रहा है, तो वो उसको कैसे पता चलेगा कि जिस पॉइंट पे क्या होगा कि जो रिफ्लेक्टेड लाइट पॉइंट होगा, एकदम छोटा सा रिफ्लेक्टेड लाइट आएगा, पर उसका इंटेंसिटी क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। समझ में आ रहा बात। तो उस पॉइंट से वो क्या कर सकता है, फोकल लेंथ को मेजर कर सकता है। समझ में आ रही बात। मतलब कि अगर सनलाइट ऐसे आया, यहाँ पे आके इस पॉइंट पे पेपर यहाँ पे रखा हुआ है, सपोज एक पेपर यहाँ पे रखा हुआ है, सनलाइट ऐसे आया, यहाँ पे आके कॉन्सेंट्रेट किया, तो यहाँ पे क्या होगा, जितना छोटा रिफ्लेक्टेड वाला पॉइंट बनेगा, होता था ना लेंस में याद होगा ना कि जितना छोटा पॉइंट बनता था उतना जल्दी पेपर बर्न होता था। तो यहाँ पे वही चीज़ है, जितना छोटा पॉइंट बनेगा उतना जल्दी क्या होगा, वो उस पॉइंट पे इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होगा और यहीं पे पेपर बर्न करेगा, और यहाँ से फिर हम चाहे तो उसका हम लोग फोकल लेंथ फाइंड कर सकते हैं। तो आज हम लोगों ने क्या किया, डिस्कस किया, कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डिस्कस किए, कुछ क्वेश्चन हैं यहाँ पे, जैसे 2019 का क्वेश्चन है, और भी प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस हैं जिसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड, जैसे 1 मार्क्स का नियम होता है, objective type, fill in the blanks, ठीक है ना, जब शॉर्ट आंसर्स भी आते हैं इससे, तो वो शॉर्ट आंसर अगर आपको चाहिए तो वो आपको कहाँ पे नोट्स PDF में आपको वो शॉर्ट आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि सारा क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर सके, तो जो इंपॉर्टेंट numericals हैं, ठीक है, जो जनरली क्या हुआ बहुत बार रिपीट होते हैं, तो उस टाइप के क्वेश्चंस को मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। और टाइप्स तो वही है, फॉर्मूला तो वही है, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो होप आप लोगों को ये जो सेशन है पसंद आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट या कुछ क्वेरीज आपको होती है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें, ठीक है, हमें बताएं, तो उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश की जाएगी। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक अगले नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए good bye and take care, thank you.